इसके बाद आता है पीलिया। पीलिया क्यों होता है? पीलिया का अगर सही इलाज नहीं करो तो मौत होती है। मैं कितने लोगों की मौत देखता हूं। पीलिया होता है, देखिए इसके पीलिया रहता है, एक तो तीन प्रकार का होता है, तीन प्रकार। एक होता है प्री हेपेटिक Jaundice, दूसरा होता है हेपेटिक Jaundice, तीसरा होता है ऑब्स्ट्रक्टिव Jaundice. हेपेटिक जान, प्री हेपेटिक Jaundice का अर्थ क्या होता है कि हमारे जो खून के कण हैं, जो आरबीसी है, उसको जब न्यूट्रिशन नहीं मिलता है, ब्लड नहीं मिलता है, तो मरने लगते हैं। एक आरबीसी की उम्र होती है 120, तो 120 घंटा। तो हम क्या है, जब उसको न्यूट्रिशन ब्लड नहीं मिलता है तो मरने लगते हैं। मरते हैं जब, तो उसमें से बनता है पित्त। पित्त माना जो बिलिरुबिन बनता है, नॉर्मल जो बिलिरुबिन हमारे ब्लड में वो 0.1 ग्राम या 1 ग्राम होना चाहिए। लेकिन क्या है, जब ज्यादा सेल्स मरते हैं तो बिलिरुबिन की मात्रा बढ़ जाती है। और बिलिरुबिन का काम क्या होता है, जो हमारा पखाना निकलता है, जो पीला कलर आता है, और फैट्स का पाचन करता है पित्त। पित्त नहीं होगा तो फैट का पाचन नहीं होगा। तो ये मरने के बाद नेचुरल कोर्स में जो होता है, नेचुरल कोर्स में वो पित्त बनता है, वो पित्ताशय में आकर जमा होता है। लेकिन जब हमारे आरबीसी ज्यादा टूटते हैं तो वो जब पित्त ज्यादा बढ़ जाता है, बिलिरुबिन के कारण पीला कलर आता है, नाखून पीले होता है, आंख पीले होते हैं, शरीर पीला पीला हो जाता है। और फिर बोलते हैं झड़वाने का, झड़वाने से ठीक होता है। झड़वाने से कुछ नहीं ठीक होता है, ये हमारे भ्रम है। मेरे को भी पहले बोलते थे कि आप पढ़ते ज्यादा हो, आपको नजर लग गई है। फिर वो गोबर बोबर लेके नजर कटवाई, फिर भी ठीक नहीं हुए। पता लगा लास्ट में भैया आपका मेन कारण है कब्ज, पेट को साफ किया वो दिन आज दिन काहे का सर दर्द और काहे की प्रॉब्लम। तो दूसरी होती है हेपेटिक Jaundice. हेपेटिक Jaundice माना लिवर, जो घी तेल चिकनाई खाते हैं, जो दवाएं खाते हैं, दवाएं भी जो है लिवर को नुकसान करती है। शराब और चाय काफी लिवर को नुकसान करती है। मैं बता रहा हूं, मेरे को जब पता लगा चाय डायरेक्ट जो है लिवर को नुकसान करती है, मैंने चाय छोड़ दी। मैं 30 चाय पीता था, हर आधे घंटे में चाय चाहिए। संत जी ने कहा चाय छोड़ दो, मैंने कहा मैं नहीं छोड़ सकता, मेरा खाना वाली बंद कर दो। बोले क्यों नहीं छोड़ सकते? मैंने कहा क्या है, मेरे को हेडेक होने लगता है। ये जितने भी एडिक्शन होते हैं, चाय, काफी, बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, शराब, ये एडिक्शन पैदा करते हैं।
ब्लड में एक लेवल बना देते हैं, जैसे ही उसकी लेवल कम होती है, विष की जो निकोटीन वगैरह की जैसे ही कम होती है, तुरंत ड्राउजीनेस होने लगता है, अच्छा बिल्कुल जैसा लगता है नीरस जिंदगी है, फिर हम वही चीज लेते हैं, फिर हमें स्फूर्ति आती है। झूठी स्फूर्ति, स्टिमुलेंट है ये। मैंने संत जी को बोला धीरे धीरे छोड़ दूंगा, मैं, उन्होंने कहा जो धीरे धीरे बोलते हैं वो कायर है, कभी नहीं छोड़ पाते हैं। पता लगा खाना पचने के बाद सीधा लिवर में आता है, लिवर उसको चेक करता है, पावरफुल डिटॉक्सीफायर है, उसके 500 से ज्यादा काम होते हैं। ये जैसे हम खाते हैं, प्रोटीन खाते हैं, प्रोटीन से बनती है जो अमोनिया गैस बनती है, इतनी खतरनाक होती है, अगर हमारे दिमाग में चले जाए तो तुरंत हम मूर्छा हो जाएंगे। वो क्या करती है, उसको कम हार, हानि, जो कम हानिकारक है, यूरिया यूरिक एसिड में कन्वर्ट करती है, वो हमारे पेशाब से निकल जाता है, दिक्कत ही नहीं होती है। लिवर एक बार जिसका खराब हो गया कभी ठीक नहीं होगा। और जिस दिन चाय छोड़ी, इतना भयंकर हेडेक हो रहा था, ऐसा लग रहा था डंडा लेके सर फोड़ दे। स्वामी जी के यहाँ गए, उन्होंने जाओ लेट जाओ, लेटे कुड़कते पुड़कते नींद नहीं आ रही थी, आखिर कुड़कते पुड़कते नींद आ गई और नींद से उठे तो दर्द गायब। वो दिन और आज दिन फिर चाय नहीं पी है। मैंने फिर बताया दर्द के कारण या प्रॉब्लम के कारण नींद नहीं आती है, लेकिन ठीक ही नींद से होता है। तो देखो लिवर को जो नुकसान करने वाली चीजें हैं उनको अवॉइड करना है। शराब भी, ये जो शरा-, लिवर का कैंसर पैदा करता है, अगर आपका लिवर खराब है तो ये सही काम नहीं करेगा। इसका काम होता है स्टोरेज, इसके कितने काम होते हैं, इसका जो फैट का कभी हम नहीं खाते तो ये रिजर्व, ये रिजर्व बैंक है, रिजर्व हमें सब देता है, ये सब चीजों की पूर्ति करता है। तो हमारा जो कहने का मतलब है, हमारा जो कहने का मतलब है कि अपने को लिवर को ठीक करने के लिए फटे दूध का पानी, गंढेरी, गन्ने का रस, गन्ने का रस मदद करता है, लेकिन जो गंढेरी रहती है चूसते हैं वो हमें मदद करती है। और फटे दूध का पानी, मौसमी का रस और ये चीजें जो हमें मदद करती है, इसको लेना है। और बाकी शरीर का शुद्धिकरण, ग्रीन पाजी वो पीलिया होता है, मेरे को एक बार पीलिया होता है, बोले अरे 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 ग्रीन, ग्रीन साइड को देखना ही नहीं किसी को भी, ये पालक को भी नहीं देखना। और पालक का रस, गुरुजी के यहां बोले पालक का रस लीजिए, और पालक के रस जो है हमारा पीलिया ठीक हुआ है। तीसरा होता है ऑब्स्ट्रक्ट Jaundice. ऑब्स्ट्रक्टेड Jaundice क्या होता है, देखिए क्या होता है, जो हम जो घी तेल चिकनाई खाते हैं हजम नहीं करते हैं। इसमें इन्होंने, इन्होंने लिखा है गाल स्टोन कैसे बनते हैं। इसमें बताया है जो हमारी माताएं बहनें, ये जो पित्त की पथरी होती है ये माताओं बहनों को होती है। ये क्या करती है, खाना खा के घी तेल शुद्ध की चाहिए और खा के आराम करती है।
व्यायाम नहीं करती है, पचाती नहीं है, तो जो कोलेस्ट्रॉल होता है घी से बनता है कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल में एक सब्सटेंस होता है कोलेस्ट्रीन, वो कोलेस्ट्रीन बिंदी के आकार के जमा होता है और फिर ये फैट्स की तहें आके लगती जाती है। तो ये जब बड़े हो जाते हैं तो ये इसमें से जब पित्त निकलता है और ये बीच में अटक जाते हैं तो भयंकर गाल स्टोन, गाल कोलिक, ये गाल दर्द होने लगता है। और डॉक्टर के यहां जाओ तो बोलते हैं सीधा इसको काट के फेंको बाहर। लेकिन ये बने किससे हैं बताइए? ये आता है कफ दोष में, कफ दोष बढ़ता है घी तेल चिकनाई से, ठीक होता है आंवला नींबू संतरा पाइनएप्पल मौसमी और उपवास। तो हमें क्या करना है? हमें उपवास करना है। उपवास जब करते हैं तो ये फैट को मेटाबोलाइज करके बिंदी के आकार कर देता है और बिंदी निकल जाती है, उसमें से खत्म हो जाते हैं। हमें कभी भी नहीं, और कभी भी गॉल ब्लेडर को निकलवाना नहीं चाहिए। क्यों? गॉल ब्लेडर जो है ना, यहां पे जब फैट इधर डिओडिनम में आता है इधर, तो ये क्या करता है, ये पित्त को मिला देता है। आपको पता है, एक बाल्टी लीजिए, उसमें पानी डालिए तो क्या होता है, बूंदी बूंदी हो जाती है। इसको बोलते हैं इमल्सिफिकेशन। ये जब फैट आता है डिओडिनम में तो वो पित्त जब आता है तो इमल्सिफिकेशन होता है, यानी जो है उसका फैट का पाचन होता है। और एक बार अगर गॉल ब्लैडर निकाल दो तो उसके बाद कभी भी आपका फैट का पाचन नहीं होगा। जिनका ये गॉल ब्लैडर निकाल देते हैं उनका कभी भी, यहां पे हमारे यहां एक डॉक्टर पत्नी थी, डॉक्टर पत्नी आती थी, बोले जब से मैंने गॉल ब्लैडर निकलवाया कभी भी मेरा पाचन अच्छा नहीं होता है। तो हमारा जो कहने का मतलब है, तीसरा रहता है ऑब्स्ट्रक्टिव Jaundice, माना ऑब्स्ट्रक्शन। तो ऑब्स्ट्रक्शन कैसे ठीक होगा, और ठीक करने के लिए जो ये चीजें मैंने बताई, गंढेरी विशेष मदद करती है, और इसके अलावा ये जो इलाज मदद करता है, शरीर की शुद्धिकरण मदद करती है।